Hello guys, welcome in this video कई जिसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अब हम बात करें कि important points के बारे में जो most probably neat में पूछे जाता है तो पहला chapter is the living word living word में क्या क्या चीज़े important हैं मैं आपको इसके बारे मत्ते हूं देखो सबसे पहले living word में कभी-कभी question आता है कि defining feature क्या है livings का तो आपको इन सारे points को बहुत एक superficially देखना होगा because कभी-कभी पूछ जाता है next आप इन सब चीज़ों को छोड़ सकते because these are not important उसके बार taxonomy, systematics इन सब चीज़ों को जानना ज़रूरी है because यह important है इनकी definitions को इनके meanings को अच्छे समझ लेजे अगर आप लोग को नहीं समझ में आता है तो इसके लिए मैंने एक video upload की हुई है जिसको आप उपर i button पे click करके देख सकते हो ठीक है उसके बाद taxonomic categories में taxon के बारे में जानना जरूरी है और यह सब आप मेरी वीडियो को देखकर जान लोगे इसके बहुत superficial है इसमें इसमें कुछ नहीं है उसके बाद अगर अगर इसमें कुछ है तो वह है taxonomical ads taxonomical ads को एक बार जरूर पढ़ लिजीए इसमें सबस्यादा important है की और पूछेता है botnical gardens के बारे में या यह flora manuals of monographs monographs तो यह सब चीज़े इंपॉर्टेंट है सिर्फ इसमें तो गाइस लिबिंग वर्ड चैप्टर आपका पूरा हुआ इस तरीके से आगे के और भी वीडियो से उनको भी जरूर दिखे और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो यह आइडिया अच्छा लगाओ तो प्लीज चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए फ़र मोर वीडियोज